नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर से। राजस्थान कांग्रेस में मची सियासी हलचल अभी फिलहाल थमती दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन इस बीच खबरें सामने आ रही हैं कि सचिन पायलट पूरी तरह गहलोत पर हावी हो चुके हैं। जी हां, सचिन पायलट ने जिस तरह अपने जन्मदिन के दिन शक्ति प्रदर्शन किया और अपनी राजनीतिक शक्ति दिखाई, इससे साफ पता चल रहा है कि सचिन पायलट अब किसी भी कीमत पर पीछे हटते नहीं नजर आ रहे। सचिन पायलट ने खुलकर कह दिया है कि अगर राजस्थान कांग्रेस के अंदर उन्हें और उनके समर्थकों को बड़ी जगह नहीं मिलती है तो वो आगामी समय में स्वतंत्र फैसला ले सकते हैं। दरअसल सचिन पायलट ने इशारों इशारों में कह दिया कि वो पार्टी से अलग भी हो सकते हैं और पार्टी से अलग होने में उन्हें किसी तरह की दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि सचिन पायलट जो हैं इस वक्त जिस हिसाब से उनके पास विधायकों की बड़ी संख्या है, ये बात कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी तक पहुंच चुकी है। कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी तक ये बात पहुंच चुकी है कि गहलोत से ज्यादा सचिन पायलट की राजनीतिक शक्ति काफी ज्यादा मजबूत हो चुकी है और ऐसे में सोनिया गांधी किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहेंगी और ये नहीं कोशिश करेंगी कि राजस्थान में कांग्रेस की सरकार गिरे। चलिए आपको दिखाते हैं पूरी रिपोर्ट।
राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट की राजनीतिक शक्ति जिस तरह बढ़ी है, उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि सचिन पायलट पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। लेकिन इस बीच देखने को मिल रहा है कि सचिन पायलट ने खुलकर गहलोत और सोनिया को चेतावनी दे दी है। सचिन पायलट ने खुलकर गहलोत और सोनिया से ये कह दिया है कि पार्टी में उन्हें बड़ी जगह मिलनी ही है और वो उसके हकदार हैं। दरअसल सचिन पायलट ने खुलकर ये बता दिया है कि अगर उन्हें पार्टी में बड़ी जगह नहीं मिलती है तो इसके लिए भी उनके पास दूसरा रास्ता है। इस वक्त सचिन पायलट गहलोत और सोनिया दोनों पर भारी पड़ चुके हैं। हालात तो इतने ज़्यादा अलग हो चुके हैं कि पहले के मुकाबले विधायकों की संख्या भी अब सचिन पायलट के साथ है। यही वजह है कि सोनिया गांधी फिलहाल नरमी से अपना काम करते दिखाई दे रही हैं, तो वहीं गहलोत भी सचिन पायलट के खिलाफ कुछ ज़्यादा नहीं बोल रहे। आपको बता दें, बीते दिनों सचिन पायलट के जन्मदिन के मौके पर बहुत ही शांत तरीके से स-, ashok gehlot ने सचिन पायलट को जन्मदिन की बधाई दी थी। यानी कि कुल मिलाकर कहा जाए तो फिलहाल स्थितियां अब बदलती नजर आ रही हैं और गहलोत पायलट के आगे झुक रहे हैं।
तो देखा आपने कि किस तरह से सचिन पायलट की राजनीतिक शक्ति को देखकर कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी के होश उड़ गए हैं। खैर, अगर बात करें तो सचिन पायलट ने बीते कम समय के अंदर ही जिस तरह राजस्थान की जनता का दिल जीता है, जिस तरह राजस्थान की जनता को अपनी तरफ किया है, इससे साफ पता चलता है कि कहीं ना कहीं जो हालात बन चुके हैं वो इस ओर इशारा कर रहे हैं कि सचिन पायलट आगामी समय में कई बड़े कदम उठा सकते हैं। खबरें तो यहां तक भी सामने आई थी कि हनुमान बेनीवाल के साथ भी उनका संपर्क बताया गया था, यानी सचिन पायलट जो है वो फिलहाल मौके की नज़ाकत को समझते हुए ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हालात इससे पहले बिगड़े वो अपना दांव खेल दे। सचिन पायलट राजनीति के अच्छे खिलाड़ी माने जाते हैं, राजनीति के धुरंधर हैं। उन्हें यह बात अच्छी तरह से पता है कि किस तरह पार्टी में रहकर अपनी स्थिति को मजबूत करना है और किस तरह अपने समर्थकों को बड़ी जीत दिलवाना है। तो कहीं ना कहीं सचिन पायलट जिस तरह से बड़ा कदम उठाते दिखाई दे रहे हैं, इससे साफ पता चल रहा है कि ashok gehlot अब काफी हद तक सचिन पायलट से पीछे पिछड़ चुके हैं। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।